Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही tasty Gajar ka rayta. फ्रेंड्स, इतना टेस्टी बनेगा कि पूरी सर्दियाँ आपको इसे खाने का मन करेगा। सर्दियों में गाजर बहुत अच्छी अच्छी आती है, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। और इसकी जो रेसिपी है वो भी बहुत ही सिंपल है, झटपट से बन जाएगी। और रायता बनाना तो वैसे भी बहुत ही आसान काम है, झटपट से बन जाता है। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह से रोज़ रोज़ नई नई वीडियो मिल सके और आप भी इस तरह से यमी यमी सा खाना बना सकें। तो इसे बनाने के लिए मैंने चार गाजर ले ली है। अब फ्रेंड्स, मैं जो क्वांटिटी जितने जनों के लिए बना रही हूँ, मतलब मैं चार जनों के लिए बना रही हूँ, आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। जितने जनों के लिए आपको बनानी है वो आप अपने हिसाब से देखें। गाजर को पहले अच्छे से धो ले और एक बार अच्छे से इस तरह से छील ले। अच्छे से साफ धोने के बाद छील ले और फिर जब आप छील के तैयार करेंगे तो फिर से आप एक बार इसे धो ले। छीलने के बाद और धो के तैयार कर ले और फिर इसे इस तरह से आपको ग्रेट कर लेना है। अब एक Gajar ka rayta होता है जिसे छोटे-छोटे पीसेस में काट के बॉईल करके वैसे बनाया जाता है और एक इस तरह से बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, दोनों ही वीडियो आपको इसी चैनल पे मिलेगी, तो आप वो भी देख सकते हैं। अच्छे से मैंने ग्रेट करके इस तरह से इसे तैयार कर लिया है। अब करेंगे इसे बॉईल। तो पैन के अंदर मैंने एक गिलास पानी डाल के गर्म होने के लिए रख दिया है। जब हल्का गर्म हो जाए तब हमें इसके अंदर ग्रेट की हुई गाजर डाल देनी है। सारी गाजर मैंने इसके अंदर इस तरह से डाल दी है और अच्छे से ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें बॉईल करना है, क्योंकि डेढ़ मिनट के अंदर ये अच्छे से बॉईल हो जाती है, तो आप ज़्यादा इसे बॉईल ना करें। अब अच्छे से जब तक ये बॉईल होती है हमें रायते की तैयारी कर लेनी है। मैंने घर का जमा हुआ बिल्कुल फ्रेश दही लिया है, तो आप इसके लिए बिल्कुल फ्रेश दही लें। अब आप फ्रेंड्स देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से थिक जमा हुआ है, बिल्कुल भी जैसा पानी पानी होता है वैसा नहीं है। तो मैंने दही एक बड़े से बाउल में निकाल लिया है और दही निकालने के बाद अब हम इसे अच्छे से फेंट के तैयार करेंगे, फिर हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, sardiyon में अक्सर रायता खाना सभी को पसंद होता है और रायता सभी को वैसे भी पसंद होता है। कौन ऐसा है जिसे रायता पसंद नहीं, सभी को रायता पसंद होता है। तो अच्छे से जब आप मथनी से इसे मथ ले तब आप इसमें एक गिलास पानी ऐड कर दे। चलिए तो अब इसके अंदर हम मसाले ऐड करते हैं। लाल मिर्च पाउडर डेढ़ चम्मच डाल दिया है, वाइट नमक आधा छोटा चम्मच और इसमें चाट मसाला आधा छोटा चम्मच डाल दिया है, काला नमक आधा छोटा चम्मच और मैंने इसमें सूखा हुआ पुदीना हाथ पे क्रश करके डाल दिया है, भुना हुआ जीरा डाला है। अब फ्रेंड्स, ये जो मसाले हैं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, मैंने मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले हैं और अच्छे से इसे कर देंगे मिक्स। सारे मसाले अच्छे से इसमें मिक्स हो जाते हैं। तो फिर अब इसे आप साइड में रख दें और फिर जब तक ये गाजर अच्छे से बॉईल हो चुकी है अब इसे हटा ले गैस पे से और फिर इसका जो एक्स्ट्रा पानी है निकाल दे और फिर इसे अच्छे से ठंडा करके रायते के अंदर ऐड कर दे। रायते के अंदर सारी गाजर ऐड करके अच्छे से एक बार इसे भी मिक्स कर दे। अभी इसे बहुत ही लजीज लग रहा है और बहुत ही टेस्टी सा दिख रहा है और कलर तो इसका बहुत ही शानदार है। अब लगाते हैं इसमें तड़का।
तड़का पैन में आप ऑयल डाल दें दो छोटे चम्मच और फिर इसमें राई डाल दें, कड़ी पत्ते, जीरा और सूखी हुई इसके अंदर आप चाहे तो लाल मिर्च डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाली है, और इसके अंदर आप हरी मिर्च डाल दें। तुरंत ही ये चटक जाने के बाद तड़का इसके अंदर लगा दे और अच्छे से इसे ढक्कन से ढक दे। दो मिनट ढक्कन लगा के रखें, फिर बाद में इसमें धनिया पत्ती आप ऐड कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर लगेगा धनिया पत्ती से और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। तो हमारा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लजीज रायता बनके तैयार है गाजर का। आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करें और आप भी बना के इसे एंजॉय करें और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार सा Gajar ka rayta दिख रहा है, कलरफुल भी है। अगर रेसिपी पसंद आए तो आप बना के इसे एंजॉय ज़रूर करें। Thank you so much friends.